दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि रूस यूक्रेन युद्ध के बाद अमेरिका और पश्चिमी देशों ने मिलकर किस तरह से रूस पर न सिर्फ तरह-तरह के प्रतिबंध लगा दिए, बल्कि कई जगह पर रूसी संपत्तियों को भी जब्त कर लिया गया और इसके बाद रूस का बहुत बड़ा अमाउंट भी जब्त हो गया। ऐसे में रूस तब तक शांत रहा, लेकिन इसके बाद ऐसा खेल हुआ कि जब इन देशों ने रूस का पैसा जब्त कर लिया तब जेलेंस्की यूएन पहुंच गए और कहने लगे कि तुम सब लोगों ने पैसे जब्त किए हैं, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें पैसों की ज़रूरत है, तो तुमने रूस के जो पैसे जब्त किए हैं वो पैसे हमें दे दो। ऐसे में पहले तो किसी को भी इस बात पर यकीन नहीं हुआ कि जेलेंस्की जब्त किए गए पैसों को मांग रहा है, लेकिन उस दौरान अमेरिका ने कहा कि यहाँ पर वोटिंग करवा लेते हैं और अगर यूएन कहता है कि पैसे तुम्हें दे दो तो हम तुम्हें पैसे दे देंगे। ऐसे में यहाँ वोटिंग होती है और चौहत्तर देश वोटिंग में हिस्सा नहीं लेते हैं और चौदह देश नेगेटिव में वोट करते हैं, लेकिन चौरानवे देश थे जिन्होंने ये कहा कि हाँ ये पैसा यूक्रेन को दे दो, जिसके बाद रूस की कमाई गई जमा पूंजी यानी कि रूस का सारा पैसा यूक्रेन को मिल जाता है। ये एक बहुत बड़ा जख्म था जो रूस को पश्चिमी देशों द्वारा दिया गया था और इसका बदला अब रूस ने ले लिया है और इस दौरान भारत भी रूस का साथ दे रहा है। ऐसे में आखिर उसने क्या कुछ किया है और भारत ने किस तरह से रूस का साथ दिया है, इन सभी बातों के बारे में अब आपको थोड़ा सा विस्तार से बताते हैं। दोस्तों, रूस ने ऐलान कर दिया है कि अब हम पश्चिमी देशों के जितने भी हमारे यहाँ फैक्ट्री आउटलेट्स हैं, सारे आउटलेट्स एसेट्स को हम कब्जा कर रहे हैं। दोस्तों, बता दें कि जब कोई कंपनी बंद होती है तो कंपनी जाती है, जबकि कंपनी का इंफ्रास्ट्रक्चर, कंपनी की फैक्ट्रियां सब तो वहीं रहती हैं। ऐसे में मानो रूस ने जैसे जैसे को तैसा जवाब देना शुरू कर दिया है, जिसके बाद आपको भी सुनकर लगेगा कि रूस की इसमें कोई गलती नहीं है। अब एक बात और जान लीजिए कि ये पश्चिमी मीडिया क्या करती है कि रूस जब कोई ब्रॉडकास्ट करता है तो काफ़ी काट छांट कर उसको दिखाया जाता था। ऐसे में रूस का पॉइंट दुनिया के सामने निकल कर नहीं आया कि आखिर रूस क्या कहना चाहता है। ऐसे में अब कहा जाता है कि कई जगहों पर प्रतिबंध लग गए हैं कि रूसी कंटेंट अब वहां नहीं दिखाए जा रहे हैं और ऐसा करने से तो रूस का क्या पॉइंट है वो कभी समझ नहीं आएगा और इस युद्ध की हमेशा एक तरफा जानकारी मिलेगी और वो है वेस्टर्न मीडिया की जानकारी। ऐसे में रूस ने भारत से संपर्क किया। रूस की एक सरकारी एजेंसी है आरटी, जो कि न्यूज एजेंसी है और सरकार द्वारा फंडेड है। इसने भारत के प्रसार भारती को एक एप्लीकेशन लिखी है और इस एप्लीकेशन में कहा गया है कि आप हमें ब्रॉडकास्ट करने की अनुमति दो आपके डीडी पर या आपके दूरदर्शन पर हम अपना एक चैनल ब्रॉडकास्ट करना चाहते हैं।
और इसके ज़रिए हम दुनिया के सामने सच्चाई लाना चाहते हैं कि हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है और हम क्या सोचते हैं, ये युद्ध कैसे खड़ा हुआ और क्या ये युद्ध सही है या फिर नहीं, हमारे विचार क्या हैं वो भी दुनिया को पता चलने चाहिए, जो दुनिया को नहीं पता लगने देना चाह रहा है वेस्टर्न मीडिया। वैसे में भारत के प्रसार भारती के पास जैसे ही ये एप्लीकेशन आई, ऐसे में कहा जा रहा है कि मात्र 24 घंटों में ही इस एप्लीकेशन को अप्रूवल दे दिया गया और इस एप्लीकेशन के अप्रूवल के बाद रूसी चैनल दूरदर्शन पर चलेंगे। और हैरानी की बात तो ये है कि ये चैनल 24 घंटे लाइव ब्रॉडकास्ट किए जाएंगे, किसी भी तरह की कोई रुकावट इनके बीच नहीं होगी। 24 घंटे का लाइव टेलीकास्ट ये देकर भारत ने जहां रूस के साथ दोस्ती निभाई है, तो वहीं वेस्टर्न मीडिया इस बात से ज़रूर दुखी हुआ होगा। दोस्तों, ऐसे में इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।